कैसे हम भविष्य में आगे बढ़ सकते हैं, क्या हमें प्लानिंग करनी चाहिए, हमें हमारे कॉम्पिटिटर से कैसे बचना चाहिए, बिजनेसमैन को जरूरत होती है एक, तो भगवद गीता से क्या सीखा जा सकता है। This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior, franchise showroom pan India. नमस्कार दोस्तों, देखिए हर चीज़ को हर व्यक्ति के देखने का नज़रिया बिल्कुल अलग होता है और हर व्यक्ति अपने जीवन में ज़रूरत के हिसाब से चीज़ों को समझता है। आज जिस विषय पर हम बात करने वाले हैं वो विषय बहुत महत्वपूर्ण हो सकता है यदि आप अपने जीवन में बहुत अधिक तरक्की करना चाहते हैं, और तरक्की करना हर व्यक्ति चाहता है। शायद इसीलिए आज आपने इस वीडियो पर क्लिक भी किया है। आज हम बात करेंगे भगवद गीता के बारे में। भगवद गीता में भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को बहुत सारा ज्ञान दिया, लेकिन जब अर्जुन को भगवान श्री कृष्ण जी ज्ञान दे रहे थे ना, तो उस समय अर्जुन युद्ध करने की संभावनाओं को स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं था। मतलब उसके मन में बहुत सारी दुविधाएं थी, बहुत सारे प्रश्न थे जिनको लेकर अर्जुन बहुत घबराया हुआ था। और उस समय पर भगवान श्री कृष्ण ने गीता के उपदेशों के माध्यम से अर्जुन का मार्गदर्शन किया। कहते हैं ना कि हर चीज़ की इंटरप्रिटेशन हर व्यक्ति के मन में अलग होती है। तो आज हम बात करेंगे कि भगवद गीता से हम कौन सी ऐसी बातें सीख सकते हैं जिसको हम अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करें तो सही तरीके से हम बिजनेस को एक्सपोनेंशियल ग्रोथ की ओर ले जा सकते हैं। कहते हैं ना कि business mantra from Bhagavad Gita. Bhagavad Gita से हम सीखते हैं कि कौन कौन से ऐसे बिजनेस मंत्र हैं जिन्हें हम अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट कर सकते हैं। वो कहते हैं ना किसी भी पुस्तक का अध्ययन करने से पहले उसके कवर पेज को देखा जाता है और कवर पेज को देख के ही हम ये अंदाज़ा लगा लेते हैं कि उसमें किस तरह का ज्ञान होगा। लेकिन जब भगवद गीता की बात करते हैं तो हमें पता है कि सृष्टि की संपूर्ण जानकारी, हर प्रश्न का जवाब, हर प्रश्न का हल आपको भगवद गीता के माध्यम से मिल जाएगा। तो भगवद गीता का जब फ्रंट पेज आप देखेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर बहुत सारी महत्वपूर्ण बातें हैं जो हमें जीवन में आगे बढ़ने के लिए बहुत अधिक प्रेरणा देती है। सबसे पहले भगवान श्री कृष्ण जो अपने रथ पर सवार हैं, उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर अर्जुन को दिखाया है, रथ को दिखाया है और उस रथ के चार घोड़ों को दिखाया है। कहते हैं ना इंटरप्रिटेशन जो है वो आपके माइंड पर निर्भर करती है कि आप उसको कैसे सीखते हैं, समझते हैं। तो भगवद गीता से क्या सीखा जा सकता है ये बहुत महत्वपूर्ण है। भगवद गीता में भगवान श्री कृष्ण एक मेंटोर की तरह हैं जिनका काम है अपने भक्तों को, अपने अनुयायियों को मार्गदर्शन देना। यही बात बिजनेस पर भी लागू होती है। हर बिजनेसमैन को ज़रूरत होती है एक राइट मेंटोरशिप की, क्योंकि मेंटोरशिप के माध्यम से ही वो ये जान सकता है कि कैसे हम भविष्य में आगे बढ़ सकते हैं, क्या हमें प्लानिंग करनी चाहिए, हमें हमारे कॉम्पिटिटर से कैसे बचना चाहिए, कैसे कंपटीशन के इस माहौल में अपने आप को और सरल और सुगम बनाना चाहिए, किस तरह से अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए हमें कौन-कौन से ध्येय बनाने चाहिए, कौन-कौन से टारगेट सेट करने चाहिए। तो मेंटोरशिप की अगर हम बात करें ना, तो महाभारत में जब अर्जुन युद्ध के लिए तैयार हो रहे थे तो उन्होंने देखा कि सामने जिनसे मैं युद्ध करने जा रहा हूँ वो सभी मेरे कॉम्पिटिटर तो हैं, साथ में कहीं ना कहीं बड़े बड़े महान योद्धा हैं, वो कहीं ना कहीं मेरे रिलेटिव हैं, कहीं ना कहीं मेरे सगे संबंधी हैं, उनसे मैं कैसे युद्ध करूँगा। तो यही बात बिजनेस पर भी लागू होती है कि बिजनेस में, इंडस्ट्री में आप देखते हैं कि बहुत सारे लोग फ्रंट पर आपके कॉम्पिटिटर हैं और बहुत सारे कॉम्पिटिटर तो महान योद्धा के रूप में हैं। आप देखकर घबरा जाते हैं कि इनसे कैसे युद्ध किया जाए। दूसरी बात है अर्जुन, एक मतलब बिजनेसमैन जो उस पूरे बिजनेस को चलाने वाला है भगवान श्री कृष्ण की मेंटरशिप के अंतर्गत। और दूसरी चीज़ वो है रथ। अगर आप ध्यान से देखेंगे इस रथ पर सवार होकर वो युद्ध करने के लिए तैयार हुए थे और रथ का मतलब है आपका बिजनेस। आप जिस बिजनेस को रन कर रहे हैं वो आपके एक रथ की तरह है और उस रथ को चलाने के लिए आपको चाहिए वो चार अश्व, वो चार घोड़े, मतलब चार पिलर आपके बिजनेस के, वन टू थ्री फोर। ये चार पिलर निर्धारित करेंगे कि आपका रथ मतलब आपका बिजनेस किस दिशा में जाएगा। और बिजनेस किस दिशा में जाएगा ये इस बात पर निर्भर करता है कि आप उसकी लगाम किसके हाथ में देते हैं। कहते हैं ना कि महाभारत में अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण से ज्ञान लिया था और दुर्योधन ने, आप मुझे कमेंट करके बताएं कि दुर्योधन ने किससे ज्ञान लिया था जिसकी वजह से उसका जो बुद्धि कौशल है ना वो बिल्कुल डिफरेंट हुआ। कहते हैं कि अगर हम रथ की बात करते हैं वो आपका बिजनेस, और चार घोड़ों की बात करते हैं तो वो बिजनेस के चार पिलर। अब ये बिजनेस के चार पिलर क्या हैं? नंबर वन, मैनेजमेंट। आपको अपने बिजनेस को कैसे मैनेज करना है, मैनेजमेंट की टीम कैसी होनी चाहिए, आपका मैनेजमेंट क्या डिसीजन लेता है, मैनेजमेंट के क्या गोल हैं, मैनेजमेंट के क्या विज़न है, और मैनेजमेंट अपने टारगेट को हासिल करने के लिए कितना एग्रेसिव है। दूसरा, मार्केटिंग। कहते हैं किसी भी बिजनेस की जो एक्सपेंशन है, बिजनेस की जो ग्रोथ है ना, वो इस बात पर निर्भर करती है कि बिजनेस में कितना आउटपुट आने वाला है, कितना टर्नओवर आने वाला है, कितना सेल वॉल्यूम आने वाला है, और वो डिपेंड करता है मार्केटिंग पर। अगर आपकी मार्केटिंग का जो घोड़ा है वो मजबूत नहीं है तो किसी ना किसी अवस्था में आपका रथ उस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए आगे नहीं बढ़ पाएगा जिस लक्ष्य को आप प्राप्त करना चाहते हैं। नेक्स्ट जो है दैट इज ऑपरेशन, और ऑपरेशन स्टैंड्स फॉर बिजनेस का पूरा का पूरा काम करने का तरीका। आपके बिजनेस में प्रोडक्शन कैसे हो रहा है, सेल्स कैसे हो रही है, मार्केटिंग कैसे हो रही है, स्टाफ कैसे मैनेज हो रहा है, परचेज डिपार्टमेंट क्या करता है, सेल्स डिपार्टमेंट क्या करता है, फाइनेंस डिपार्टमेंट क्या करता है, उन सभी का मिला के जो ऑपरेशन होता है उस ऑपरेशन को यदि आप ठीक से मैनेज कर पाएंगे तभी आपका बिजनेस मतलब वो रथ सही दिशा में पहुंच पाएगा। और उसके बाद नेक्स्ट सबसे powerful pillar that is finance. कहते हैं कि दुनिया में जो बिजनेस फेल हुए हैं ना वो केवल एक ही वजह से फेल हुए हैं, और वो है मिसमैनेजमेंट ऑफ फाइनेंस। फाइनेंस को ठीक तरीके से वो मैनेज नहीं कर पाए या उनको ये नहीं पता चल पाया कि किस समय पर हमें लैक ऑफ फाइनेंस होने वाला है, जिसकी वजह से वो बिजनेस कभी भी सर्वाइव नहीं कर पाया। इसीलिए भगवान श्री कृष्ण की मार्गदर्शन के अंतर्गत जिस तरह से कृष्ण ने महाभारत का युद्ध जीता था, उसी तरह से आपको भी ये सारी बातें अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करनी पड़ेंगी। आपके पास एक राइट मेंटोरशिप होनी चाहिए जो आपका मार्गदर्शन करे कि आपको जीवन में कौन से लक्ष्य कैसे हासिल करने हैं। आज बहुत सारे मेंटोर आपको आसानी से मिल सकते हैं। आप यूट्यूब वीडियोस के माध्यम से मेंटोरशिप ले सकते हैं, आप पर्सनल कोचिंग के माध्यम से ले सकते हैं, ग्रुप कोचिंग के माध्यम से ले सकते हैं। आप पर्सनल किसी सक्सेसफुल पर्सन को जो आपका आपको लगता है कि इससे मैं बहुत सारी प्रेरणा ले सकता हूँ, उसको अपना मेंटोर बना सकते हैं। मेंटोरशिप जब आपको मिलती है ना, तो आपको उस राह में पहुंचने के सुगम रास्ते हैं उसके बारे में पता चलता है, क्योंकि मेंटोर उन सभी चीज़ों को अच्छे से जानता है। और एज अ अर्जुना अगर आप अपने बिजनेस में सफलता हासिल करना चाहते हैं तो आपके पास मेंटोरशिप होना बहुत ज़रूरी है। बिजनेस का रथ केवल तभी सही दिशा में चलेगा जब आपके चार पिलर बिजनेस के मजबूत होंगे, और ये चार पिलर चलाने के लिए आपको वो बागडोर संभालने के लिए अपने आप को हमेशा सक्षम बनाना होगा। और बिजनेस में अगर आप सफलता हासिल करना चाहते हैं ना, तो बहुत ज़रूरी है बिजनेस लर्निंग के बारे में। हिंदुस्तान जैसे देश में बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हैं कि क्या मेरे बिजनेस के बारे में मुझे कोई सिखा सकता है, उसको तो पता ही नहीं है मेरा प्रोडक्ट क्या है या मैं किस तरह की सर्विसेज में डील करता हूँ, मेरा बायर कैसा है, मेरा पेमेंट टर्म्स एंड कंडीशन कैसी है, मेरा सेल्स वॉल्यूम कैसे बढ़ सकता है, तो क्या कोई व्यक्ति मुझे सिखा सकता है। यही समस्या सबसे बड़ी समस्या है हमारे देश में। इस वजह से बिजनेसमैन कभी भी बहुत अधिक उपलब्धि हासिल नहीं कर पाता है। ज़रूरत है सही गाइडेंस की। आप अच्छी बिजनेस बुक्स पढ़ें, आप बिजनेस ट्रेनिंग प्रोग्राम्स में जाएं, वर्कशॉप्स में जाएं, सेमिनार्स में जाएं, बिजनेस वीडियोस देखें, बिजनेस आर्टिकल्स पढ़ें, जो आपको बहुत सारी चीज़ों के नॉलेज देता रहेगा। और साथ ही साथ अपने कॉम्पिटिटर से जीतने के लिए मेंटोरशिप की गाइडेंस ज़रूर लें। और इसके अलावा यदि आपके मन में बिजनेस से रिलेटेड कोई भी प्रश्न है ना, तो मेरे इस यूट्यूब चैनल पर बहुत सारे बिजनेस वीडियोस दिए हुए हैं, इन बिजनेस वीडियोस को ज़रूर देखें और अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करें। फ्रेंड्स, मेरे जीवन का उद्देश्य है कि भारत के हर घर से एक सफल बिजनेसमैन तैयार हो सके, इसीलिए मैं ये बिजनेस वीडियोस अपने बिजनेस टाइम में से सेपरेट टाइम निकालकर आप लोगों के लिए बनाता हूँ। यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप वो प्रश्न हमसे ज़रूर पूछें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।